जय श्री राधे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि स्वस्थ होंगे। दोस्तों, हमारी Harsh vatika में एक बार फिर से आप सबका दिल से स्वागत है। दोस्तों, ये है हमारा बेला का पौधा और देखिए एकदम में जंगल सा लगने लगा था और काफ़ी दिनों से इसमें फ्लावरिंग भी नहीं हो रही थी। तब ने सोचा कि इसकी डालियों को कट कर दें। तो देखिए आज हम इसकी डालियों को हटा रहे हैं क्योंकि ये जंग, एकदम जंगली पौधा लगने लगा था, देखने में भी हमको अच्छा नहीं लग रहा था। और जब डालियाँ हटा देंगे तो इस समय बरसात का सीज़न है और हमारे यहाँ तो इस समय काफ़ी बारिश हो रही है, इसलिए हो सकता है कि नई ब्रांच निकलें और जब नई ब्रांच आएंगी तो हो सकता है कि उसमें फ्लावरिंग भी शुरू हो जाए, क्योंकि बरसात के सीज़न में तो सब कुछ संभव है। तो आज हम इन सब की सभी डालियों को हटा देंगे। काफ़ी जंगल सा था इसलिए जड़ों में ज़्यादा हवा भी नहीं जा पाती थी। और देखिए इसी में ये पौधा भी उगाया था और देखिए इसमें भी काफ़ी फ्लावरिंग हो रही है। और आज जब इन सब की डालियों को कट कर देंगे तो देखने में साफ़ सुथरा भी लगने लगेगा। आप लोगों को वीडियो में तो दिखाई पड़ ही रहा होगा एकदम जंगल है। तो आज इनकी डालियों को सब हम हटा रहे हैं क्योंकि देखने में एकदम जंगली पौधा लगने लगा था, लगता ही नहीं था कि किसी फ्लावर का पौधा है। और देखिए जब हमने सारी डालियों को हटा दिया है तो देखिए कुछ इस तरह का ये लगने लगा और इसी में ये पौधा उगाया था और देखिए इसमें कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और सुबह के समय तो इसमें बहुत अच्छे फ्लावर खिलते हैं और ये देखने में भी बहुत खूबसूरत लगते हैं। और ये है हमारा गेंदे का पौधा जो काफ़ी पुराना है और इस ये इसकी लंबाई काफ़ी बढ़ गई थी। और इस समय हमारे यहाँ बरसात के साथ साथ हवा भी काफ़ी तेज़ चलती है, जिसकी वजह से इसकी डालियाँ इधर उधर झुक जाती हैं। आज हमने देखा कि इसकी दो डालियाँ झुक गई थी जो कभी भी टूट सकती थी, इसलिए हमने सोचा कि इसको बांध देते हैं, क्योंकि बांधने से इसकी जो डालियाँ बची हैं वो टूटेंगी नहीं, क्योंकि इसमें हर रोज़ एक आध डाली टूट जाती है। और इस समय देखिए इस समय भी इसमें फ्लावरिंग हो रही है, इसमें कई फ्लावर लगे हुए हैं। जब सारी डालियाँ टूट ही जाएंगी तो हमारे अच्छे अच्छे फ्लावर भी सूख जाएंगे। और इसी में एक लगा हुआ है सदाबहार का पौधा, वो भी काफ़ी पुराना है, लेकिन देखिए इनकी लंबाई कितनी ज़्यादा है और अभी भी इनकी लंबाई बढ़ रही है। और ये सदाबहार का पौधा है, वो भी काफ़ी लंबा हुआ।
देखिए, इसमें फ्लावर तो काफ़ी आ रहे हैं, लेकिन नीचे से इसकी सारी पत्तियाँ गिर गई हैं। देखने में पौधा देखिए अजीब सा लग रहा है। और इसी गेंदे की टूटी हुई डालियों की कटिंग हमने लगाई थी, जो सब अच्छे से सेट हो गई बरसात के सीज़न में। और इसमें भी कलियाँ आने लगी हैं। और देखिए, इसमें काफ़ी ऊपर तक जड़ें भी निकल आती हैं तो अच्छे से लग भी जाता है। और ये देखिए, गेंदे के पुराने पौधे हैं। इसको एक डंडे का सहारा भी दिया था, लेकिन इसकी कई सारी डालियाँ टूट गई हैं। देखिए, ये भी दीवार के सहारे एक डाली टिकी हुई है। लगता है इसको भी हटाना पड़ेगा। और ये हमारा गेंदे का देखिए, इसकी कलम हमने लगाई थी और इसमें भी कली आ गई है। और ये हमारा पुराना सदाबहार का पौधा है, देखिए कितनी सारे फ्लावर हैं, लेकिन पौधा काफ़ी इधर उधर फैल गया है। और ये सारे गेंदे कटिंग से लगाए हुए हैं और अभी पंद्रह बीस दिन पहले की लगाई हुई कटिंग है, लेकिन इसमें मिलीबग बहुत आने लगे हैं। अब बरसात के बाद हम इसके लिए कुछ करते हैं। आज धूप नहीं निकली, इसलिए देखिए हमारे पोर्टुलाका भी ज़्यादा खिला हुआ नहीं है, एक आध फ्लावर ही खिले हैं इसमें। मौसम इस समय हमारे यहाँ काफ़ी ख़राब हो रहा है, काफ़ी बारिश भी हो रही है और काफ़ी ठंडी हवाएँ तेज चल रही हैं। और देखिए ये सब कितने प्यारे लग रहे हैं फूल, ये सब कटिंग से ही लगाए हुए हैं और अभी पंद्रह बीस दिन पहले की लगाई हुई हमारी सारी कटिंग है। देखिए कितने अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं। देखिए ये भी गेंदे की कटिंग है जो अभी हमने दस दिन पहले ही लगाई थी, लेकिन आज इसमें की भी एक डाली टूट गई है। और इसी में हमारा एक टमाटर का पौधा लगा हुआ है और आगे हमने गुड़हल की कटिंग भी इसी में लगा दी है। और देखिए इसमें कली बन गई है, फ्लावरिंग होने वाली है। ये देखिए इनकी लंबाई देखो कितनी ज़्यादा हो गई है। और मिलीबग तो काफ़ी ज़्यादा लग रहे हैं और इससे मिट्टी भी बहुत गीली है और बार बार बारिश भी हो रही है। थोड़ा मौसम चेंज हो तो हम इसमें कुछ करते हैं, नीम ऑयल का स्प्रे करेंगे ताकि ये मिलीबग हमारे पूरी तरह से हट जाए, नहीं तो गेंदे में फ्लावरिंग हमारे नहीं होगी, क्योंकि वो पौधे को कभी बढ़ने नहीं देते हैं। देखिए गेंदे की कटिंग टूटी हुई थी और देखिए इसमें जड़ें भी निकली हुई हैं। इस गेंदे की डालियों में ऊपर तक जड़ें निकल आती हैं। और देखिए इसी गमले में हम इसको लगा रहे हैं। बाद में इसके लिए नया गमला लाएंगे, मिट्टी तैयार करेंगे तब उसमें लगाएंगे। इसी में हमारा कनेर का पौधा लगा हुआ है, जो अभी दो दिन पहले ही हमने लगाया था और बारिश की वजह से अच्छे से सेट भी हो गया है।
और ये है हमारा संतरे का पौधा। इसी में हमने गुड़हल की एक कटिंग लगा दी थी, लेकिन उसमें कुछ पत्तियाँ थीं जो अब सूख कर गिर गई हैं। और इन सभी पत्तियों को हम इस गमले से हटा रहे हैं क्योंकि बरसात का सीज़न है और पत्तियाँ जब मिट्टी को टच करेंगी तो इसमें फंगस लगने का ख़तरा ज़्यादा रहता है। और देखिए अभी हाल ही में हमने इस गमले में इस पौधे को शिफ्ट किया है, लेकिन देखिए इसमें न्यू न्यू ब्रांच आ रही है। और इसमें देखिए बेला की कटिंग है जो हमारे बेटे ने लगाई है इसमें। और इसमें हमारे जेट प्लांट की कटिंग लगी हुई थी, ये भी बहुत अच्छे से ग्रोथ करने लगी है। और देखिए हमारे पास जेट प्लांट के कई सारे पॉट हैं। और हमारे पास गेंदे की तो जितने भी पौधे हैं सब कटिंग से ही तैयार हुए पौधे हैं। और कुछ में तो फ्लावरिंग होनी स्टार्ट भी हो गई है। और देखिए ये सब कटिंग से लगाए हुए हमारे गेंदे हैं। तो मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय श्री राधे दोस्तों।